प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त जापान के हिरोशिमा शहर में हैं। वह जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए वहां पहुंचे हैं। शनिवार को पीएम मोदी ने जापान के प्रधानमंत्री Fumio Kishida से मुलाकात की। इसके बाद उन्होंने हिरोशिमा शहर में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। बता दें, इस दौरान वहां मौजूद एक महिला ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कहा, मोदी जी मैं चाय वाली हूं, मैं यहां चाय का बिजनेस करती हूं, जिसका ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। जरा आप भी देख लीजिए।
जी मैं चाय वाली हूँ। वाह, चाय वाले। मैं यहाँ पे चाय का बिजनेस करती हूँ।
वहीं इसके जवाब में पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा, वाह। पीएम मोदी 21 मई तक हिरोशिमा में रहेंगे। आज वह कई नेताओं के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगे और शाम में क्वाड देश की मीटिंग में शामिल होंगे। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की से मुलाकात करेंगे। इसके अलावा वो दक्षिण कोरिया और वियतनाम के राष्ट्रीय अध्यक्षों से मुलाकात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिरोशिमा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। इस दौरान उन्होंने कहा, ये प्रतिमा अहिंसा के विचारों को आगे बढ़ाएगी। वहीं अनावरण के बाद उन्होंने भारतीय समुदाय के लोगों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने कहा, हिरोशिमा का नाम सुनकर आज भी दुनिया सहम जाती है। बापू की प्रतिमा दुनिया भर में शांति का संदेश देगी। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।